सो हे गाइस तो कैसे हो आप सब लोग सो फाइनली आफटर लॉंग टाइम बाद हम सब भी मिल रहे हैं और मैं जानता हूँ कि मैं सोशल मीडिया पर बहुत ही जादा इनेक्टिफ था मेरे एक्जाम्स और बाकी के बहुत सारी चीजे थी जानता हूँ कि बार बार यही रीजन कंदेरा पर लेकिन क्या करूं अच्छा और रेगुलर वीडियो तो आने रही थी तो तुम लोग अभी टाइटल देखके तो समझी गए होगे टाइटल यह थम्मिल देखके देखो कि ड्रैगून किस तरह वह स्वार्ड में कहता और वह ड्रैगून जो है टाइसन की स्वा में कहता उसकी फूरवर्ज के तो यह बात तो भाई बच्पन से मुझे भी जाननी थी अब देखते हैं क्योंकि मुझे इसका आंसर मिल गया है तो मैं आप लोग के साथ यह चीज़ शेयर करना चाहता हूँ वीडियो पे लाइक मारो यार मैं अभी लाइक है में रखना कु कि ड्रैगून एक स्वार्ड में किस तरक कहता और वो टाइसन के वक्ती क्यों निकला और इसी क्या मजबूरी आ गई थी कि ड्रैगून को टाइसन के सामने आना पड़ा जो बिटपीस बरसों से अपनी घहरी नीन में सोग रहा था इसी क्या मजबूरी आ गई थी इसे एक बच्चे के सामने आना पड़ा, इस चीज़ को जानने के लिए हमें हिस्टरी में बहुत ही पीछे जाना पड़ेगा, जब बिटबीज का नामो निशान भी नहीं था, इसकी शुरुबात ओजुमा के गाउ से हुई थी, जहां उनको एक रहसम है फत्तर मिलता है, जिसकी ताक कानिया बनी थी, पर किसी तरह एक बुड़ी औरत ओजुमा के गाउ में से ये फत्तर को पढ़ने में कामियाब हो जाती है, जो ओजुमा के क्लैन का एक एंसिस्टर था, उन्होंने उस फत्तर में से एक जादू से एक टाकत को निकाला, जिससे वो उनके गाउ को एक जो उसकी ताकत का अपने लिए इस्तमाल करना चाते थे, जिससे वो सभी गाउ वालों पे राज कर सके और अपनी हुकूमत चला सके, और वहां कुछ लोगों ने इस चीज़ को देखके जंग छेर दी, और उन्होंने भी रहसे में फत्तर में से कुछ ऐसे प्राचीन ताकत को कैद करने में सफल हो जाते हैं, लेकिन वो सिर्फ चार बिट पीस्ट को नहीं पकड़ पाते हैं, जिनका नाम रहता है ड्राइगून, ड्रॉंजर, प्रेसीन, और ट्रिगर, जिनकी ताकत बहुत ही जादा अधबुत और शक्तिशाली रहती हैं, और ये चारों के चारों में चले जाते हैं, उस फटर में कभी जाते हैं, कभी ना कभी फिर उनको निकाला जाएगा, और बुले लोगों के हाथों में लग जाते हैं, क्योंकि बिट पीस्ट हैं, जिसको हम आत्मा भी कह सकते हैं, उनको एक सॉलिड अबजेक्ट चाहिए, जिदर वो अपने आपकी हिफाज़त कर सकें, और अच्छे से रह सकें, और ड्रैगून जो टाइसन का बिट पीस्ट है, वो एक साफ दिल वाले के पास अच्छे से रह सकें, और वहां ही टाइसन के पूरवच के गाउं में तलवार बाजी हुआ गरती थी, और वहां एक जंग छेड़ दी गई, और जहां एक साफ दिल वाले ने उस जंग के उपर अपनी आवाज उठाई, लेकिन उसके पास वो टाकत नहीं थी जिस्टे वो जंग को रोक पाए, और वहां ही ड्रैगून टाइसन की पूरवच की तलवार में जाता है, जिस्टे वो जंग को भाई के वही खदम कर सकें, और शांती से रह सकें, जब टाइसन के पूरवच उस तलवार को अपने लिए इस्तमाल करते हैं, तो वो देखते हैं, इस तलवार में अद्बुत टाकत है, जिसे रोकना बहुत ही जादा मुश्किल है, और टाइसन के पूरवच ये बात समझ जाते हैं, कि इस तलवार को वो क को कोई साफ दिल वाला नहीं मिलता लेकिन कुछ ताइम बाद जब टाइसन ड्रैगून को देखते हुए जहता है कि उसे ताकत की जरूरत है उसे अपने दोस्त को बचाना है तो वहां ही ट्रैगून देखता है कि इसकी सोल एक तम साफ रहती है और आकिर का ड्रैगून को भी एक साफ दिल वाला मिल जाता है जिसे वो पीडी से पीडी धून रहा था तो वो इस वज़े से उस तलवार में से निकल के टाइसन की मदद करने जाता है जिससे टाइसन जो है अपने दोस्त को बचा सके और उस पावर का अच्छा इस्तमाई कर सके भागे इस तो यही थी किस तरह ड्रैगून जो है टाइसन की पूरवजों के तलवार में गया तो किस तरह ड्रैगून जो है टाइसन के ब्लेड में चला गया बस इसमें कहानी एक थी कि जब टाइसन के पूरवज को ताकत की जरूरत थी अपने गाउं को बचाने के लिए तो जब ड्रैगून ने अपनी बदोस को बचाने के लिए मदद चाहिए थी तो ड्रैगून ने जब उसके ब्लेड में जाकि उसकी मदद की तुम लोग यह मान सकते हो कि जो भी फूरा श्रीय यह क्रेडिट जाता है वो कैनी को जाता है क्योंकि कभी कैनी जो फस्ता नहीं तो फिर टाइसन को कभी ड पर अच्पार्ण के सबीद डिःतले ने तो यह जान ग debまぁ वड़े को चाहिए में सेड़्स इताता है जो तो अपने पारत गाउने अश्ट I कर दो करते नहीं तो लोग क्या मिस्स कर देता चीज और चैनल पर नहीं हो तो चैनल के सब्सक्राइब करो क्या देख रहा है याद फ्री में तो है और उसके बाजू में एक बैल आइकन रहेगा उससे और पर क्लिक कर देना जैसे आपको जली से जली नाडिवेशन मिल दे जा